स्वागत है दोस्तों आप सभी के मेरे चैनल में। आज हम बनाने वाले हैं Katla Machhali, जिसे हम पानी से साफ़ करके ले लिए हैं। यहाँ पे हम हल्दी नमक डालेंगे, अच्छे से हाथ से मिक्स कर लेंगे ताकि मछली के अंदर नमक हल्दी अच्छे से सेट हो जाए और खाने में बहुत बढ़िया लगेगा। तो गैस जला दिया है। गैस जलाने के बाद कढ़ाई चढ़ाया है। कढ़ाई में तेल हम आवश्यकता अनुसार डालेंगे। तेल को गर्म होने देंगे। तेल जैसे ही कढ़ाई में से धुआँ निकलने लगेगा, हम चार पांच पीस डाल करके मछली को फ्राई कर लेंगे। मछली को एक करे अच्छे से लगने देंगे ताकि मछली चिपकेगा नहीं कढ़ाई में। तो आप देख सकते हैं, अब हमने यहाँ पे मछली को पलट लिया है, कढ़ाई में चिपका नहीं है। फिर इसके बाद हमने दोनों कर लगा करके अच्छे से फ्राई करके निकाल लेंगे मछली को। इसी तरह हमें दूसरा वाला भी पीस को फ्राई कर लेना है। इसे भी हम फ्राई करके निकाल लेंगे। अब यहाँ पे हमने मछली का जो मुंडी होता है और पूंछी, उसे भी हम फ्राई करके निकाल लेंगे। तो देखिए मछली का मुंडी और पूंछी हमने कढ़ाई के अंदर तेल के अंदर डाल दिया है। इसे भी हम बढ़िया से फ्राई कर लेंगे। इसे भी फ्राई करके निकाल लिए हैं। अब मसाले में लिए हैं सरसों, हल्दी, मिर्चा पाउडर, धनिया पाउडर, लहसुन, इन सबको मिक्सी जार के अंदर डालेंगे। अब यहाँ पे हमने एक कप बराबर पानी डाले हैं, जिसे हम मिक्सी जार में महीन पेस्ट बना करके ले लेंगे। मसाले को हमने पीस करके ले लिया है। अब यहाँ पे हम फ़ोरन में लिए हैं मेथी, अजवाइन, सरसों के तेल के अंदर डालेंगे, अच्छे से चटकने देंगे। चटक जाने के बाद मसाले को हम तेल के अंदर डालेंगे। मसाले को भूनते हुए यहाँ पे हमने दो टमाटर काट कर ले लिया है। टमाटर डालने से बहुत अच्छा टेस्ट आता है मछली में। मसाले को हमें बढ़िया से पकाना है। भूनते हुए पकाने के बाद हमने यहाँ पे नमक स्वाद के अनुसार दिए हैं। मसाले को हम बढ़िया से भून लेंगे। मसाले को हमें चलाते रहना है ताकि कढ़ाई के अंदर पकड़े ना मसाला। तो आप देख सकते हैं मसाला का कलर चेंज हो गया है, मसाला अच्छा से भुन चुका है। अब यहाँ पे हम पानी डालेंगे अपने हिसाब से। पानी हम ग्रेवी के हिसाब से डालेंगे दोस्तों, मोटा पतला आप जैसे पसंद करते हैं उसके हिसाब से डालिएगा। मसाले में हम उबाल आने देंगे।
तो मसाले में उबाल आ चुका है। अब हम जो मछली फ्राई करके रखे थे, उसे हम एक एक करके मसाले के अंदर डालेंगे। एक साथ मछली को मत डालिएगा, नहीं तो छींटा पड़ सकता है आपके ऊपर आकर। तो सारे मछली को हम मसाले के अंदर डाल दिए हैं। अब यहाँ पे हमने दो से तीन मिनट तक मछली को पकाना है। मछली तो लीजिए, मछली हमारा बनकर रेडी हो गया। अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।